Special good morning to all of you. स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। जैसे कि आपको ये वीडियो दिख रहा होगा, अभी हम वीडियो की ओर भी रुख करेंगे, ठीक है। अभी हम आपको वीडियो लाइव दिखाएंगे कि योगी जी ने क्या कहा है कि कब तक आपके टैबलेट और स्मार्टफोन मिल जाएंगे। मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि अभी तक अभी तक जो डेट निकल के आ रही थी कि आपके नवंबर तक या फिर दिसंबर तक, दिसंबर के पहले हफ्ते में आपकी टैबलेट या फिर स्मार्टफोन वितरण जारी हो जाएगी, मतलब सभी चीज़ें बांटने लगेंगी, सभी स्टूडेंट को मिलने लगेंगी। लेकिन वो डेट अब कैंसिल हो गई है। कब तक मिलेगा? अब आपको मार्च तक मिलेगा। फरवरी में मिल सकता है, लेकिन मार्च में भी मिल सकता है। जहाँ तक उम्मीद है कि फरवरी या मार्च तक मिलेगा। अब क्यों मिलेगा, इसके रीज़न क्या क्या है, चलिए पहले हम वीडियो को देख लेते हैं, उसके बाद से हम इस पर चर्चा करेंगे।
एक निश्चित योजना के तहत हम दिसंबर से लेकर के मार्च तक उन सभी छात्रों को टैबलेट, स्मार्टफोन की सुविधा उपलब्ध करवाने में योगदान दे सकें, इस पर हमें कार्य करना चाहिए और इसे हमें निरंतर आगे बढ़ाना चाहिए।
अगर आपको पूरा वीडियो देखना है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाइए। वहाँ पे देखिए कभी-कभी वीडियो नहीं भी बन पाती है, अपडेट नहीं भी दे पाता हूँ मैं यूट्यूब से, तो आपको टेलीग्राम चैनल पे वो इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। अब देखिए बात यहाँ पे क्यों फंस रही है कि आपको मार्च में मिलेगा। इसके तीन बहुत बड़े रीज़न हैं, आप ध्यान से समझिएगा। इसके तीन बहुत बड़े रीज़न हैं। पहला रीज़न क्या है, अभी तक मतलब अभी तक किसी भी कंपनी को टेंडर नहीं मिला है। आपको मालूम होगा अभी दो तीन दिन पहले न्यूज़ आई थी कि सैंतालीस सौ करोड़ का एक और टेंडर पास हुआ है। उसमें देखिए कंपनियां आती हैं, जैसे कि सब कंपनी अपना अपना टैबलेट या फिर स्मार्टफोन जो भी दिया जाने वाला है उसको दिखाएंगे कि मेरे में इतना प्रोसेस है, ये सब सारी चीज़ें हैं, ये क्वालिटी है, ये क्वालिफिकेशन है, सारी चीज़ें दिखाएंगे, इतने कम रेट में है। तो उसको सारी चीज़ों को देखा जाता है कंपनियों के द्वारा। काफ़ी सारी कंपनियाँ आती हैं। अब किस कंपनी को टेंडर मिलेगा ये तो पता नहीं, सुविधा के अनुसार कि जो सस्ते में देगी, बढ़िया प्रोडक्ट देगी, उसको टेंडर मिलेगा। तो अभी तक तो कोई टेंडर के बारे में भी बात नहीं हुई है। वहाँ पे अभी तक अभी आपने देखा वीडियो में कि you, UP के सीएम माननीय योगी आदित्यनाथ जी ने क्या कहा कि आपको दिसंबर से लेकर के मार्च तक वितरण होगा, मतलब इसके बीच दिया जाएगा और कोशिश करेंगे कि इसके जैसे पूरे जितने भी अपडेट्स हैं आगे जारी करेंगे। यहाँ पर देखिए कहने का इनका तात्पर्य क्या था, कहने का तात्पर्य सीधा ये था कि अभी तक जो टेंडर है आपका मतलब किसी कंपनी को दिया नहीं गया, टेंडर मिलेगा फिर वो क्या करेगी, टेंडर के थ्रू अपना जो भी बनाना होगा, मान लीजिए कि कई लाखों टैबलेट या फिर स्मार्टफोन है तो बनाने में भी, प्रोडक्ट को बनाने में भी समय लगेगा, तो उसको बनाएगी, उसके बाद से मान लीजिए कि एक दो एक महीने डेढ़ महीने इसमें गुजर जाएगा, तो बनाने के बाद उसके बाद से सारे डाटा को देखा जाएगा, पहले कहाँ बांटा जाए, एक ही बार बांटना सब जगह संभव नहीं है, ठीक है। तो जो स्टूडेंट सोच रहे थे कि मैं दिसंबर में उसके साथ रहूँगा, मतलब अपने टैबलेट या फिर स्मार्टफोन को लेकर साथ रहूँगा, तो ऐसी मतलब ऐसा होना अब असंभव, शायद असंभव ही है, ठीक है। अब आपका दिसंबर में नहीं मिलेगा, जनवरी में भी नहीं मिलेगा। जनवरी में आपको मालूम है Bteup बोर्ड का पेपर है, काफ़ी सारे पेपर भी होने वाले हैं। फरवरी मार्च में इलेक्शन भी शायद आगे है, तो अब देखिए हो सके कि इलेक्शन से पहले मिल जाए, अब ये हम कह नहीं सकते, लेकिन अभी तक जो टेंडर है आपका, टेंडर भी किसी कंपनी को सही से नहीं मिला है। उसके बाद से एक और बड़ी समस्या आ रही है, यहाँ पे कोविड केसेज इंक्रीज हो रहे हैं। आपको मालूम होगा आपने विगत पिछ-, एक पिछले दो तीन दिनों से देख रहा होगा कि कई जगह इंडिया में भी कोविड केसेस बढ़े हैं। जो नया वेरिएशन आया है कोविड का, वो आपके कई जगह पॉजिटिव पाए गए हैं। कई स्टूडेंट्स, लगभग राजस्थान में इक्कीस स्टूडेंट्स कोविड पॉजिटिव पाए हैं एक ही कॉलेज में। तो इससे काफ़ी समस्या आ रही है, इसके चलते सारी चीज़ों को डिले भी किया जा सकता है। आप ध्यान रखेंगे, ये सारी चीज़ें जो भी मैं बता रहा हूँ ये ऑफिशियली, ये कोई इसमें फेक टाइप की नहीं है कि हाँ इसमें फेक है। काफ़ी सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि आप अपने पास से बताते हैं, न्यूज़ फेक रहती है या फिर अदरवाइज, काफ़ी सारे कमेंट इधर उधर के आते हैं, तो उससे कोई लेना देना नहीं है। जो स्टूडेंट्स हैं जानते हैं इस सब के बारे में, उनको कोई दिक्कत ना हो, इसलिए मैं अपडेट्स आपको देते रहता हूं कि देखिए आपको मालूम हो कई जगह कोविड केसेस अब इंक्रीज हो रहे हैं, इससे दिक्कत हो रही है। फिर से आपके मास्क जो हैं कई जगह अलाउ कर दिए गए हैं। आपको मालूम होगा कि आप पहले मास्क लगा के घूमते थे, जहाँ भी जाते थे मास्क ज़रूरी रहता था, तो अब इसको फिर से अलाउ कर दिया गया है कई जगहों पर। अभी हालांकि यूपी में नहीं किया गया है, लेकिन कई जगहों पर इसको कर दिया गया है। जल्द ही यूपी में भी अलर्ट जारी किया जाएगा। आपने देखा होगा कल या परसों में पीएम मोदी जी ने मतलब तीन घंटे का महामंथन किया। कोविड नाइन्टीन जो केस है, मतलब इसका नया रूप है, उसके वेरिएशन पे, उस पर तीन घंटे का महामंथन, मतलब तीन घंटे की बातचीत हुई, क्या करे कैसे करे, हो सके कि फिर से व्यापारियों की दुकानें बंद हो, मतलब काफ़ी जैसे पहले लॉकडाउन था वैसे लग जाए, ठीक है। अभी ज़्यादा केसेज देखिए, अभी ज़्यादा केसेज इंडिया में ऐसे नहीं है, लेकिन फिर भी थोड़ी सी समस्या हो रही है। पहले से अगर सावधानी नहीं बरती जाएगी तो दिक्कत हो सकती है। अब एक और समस्या है, तीसरी समस्या, जो कॉलेज को डाटा सही से भेजना था वो शासन को सही से भेज नहीं पा रही है। एक बार आपको न्यूज़ हमने बताई थी कि एक हफ्ते हो गए लगभग कि जो भी डाटा भेजना था, जैसे मान लीजिए कि आप फर्स्ट ईयर में हो गए, सेकंड ईयर में हो गए या फिर फाइनल ईयर में हो गए, तीनों का एक ही में मिक्सअप करके भेज दिया था। इससे क्या दिक्कत हुई थी? इससे ये दिक्कत हुई थी कि मान लीजिए कि पहले कि उनको मालूम उनको मालूम है कि हाँ पहले थर्ड ईयर को देंगे या फिर सेकंड ईयर को या फिर फर्स्ट ईयर को, या फिर पहले फर्स्ट ईयर को देंगे या फिर सेकंड ईयर को या फिर थर्ड ईयर को, मतलब पहले उनको वरीयता देंगे जो आगे के प्रोसेस में, जैसे मान लीजिए थर्ड ईयर वालों की जरूरी है, अभी मान लीजिए आगे हैं, जैसे नए स्टूडेंट्स आए हैं उनको अभी उतना ज़्यादा जरूरी नहीं है, तो ऐसे बांटना था। अब सारा डाटा एक ही में मिक्सअप होकर गया था, तो उनको काफ़ी दिक्कत हो रही थी। इसके चलते उन्होंने फिर से डाटा दोबारा मांगा कॉलेज से कि आप सही से डाटा भेजिए। तो यही सारी समस्याएं हैं कि अभी तक न टेंडर सही से गया है कि इस कंपनी को मिलेगा, कैसे बनाएगा यहाँ से, तो ये दिक्कत आ रही है। फिर से जनवरी में Bteup बोर्ड का पेपर भी है इक्कीस जनवरी से, मैंने शायद पिछली वीडियो में बताया भी था कि इक्कीस जनवरी से आपका पेपर होगा। इसका मैं स्पेशल वीडियो आपको बना दूंगा कि कब से आपका प्रैक्टिकल है। ऑफिशियल अपडेट भी आ गई है, ऑफिशियल अपडेट भी आ गई है। हाँ, इसका डेट आगे बढ़ सकता है, जो पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट्स हैं वो ध्यान देंगे, इसका डेट आगे पीछे भी हो सकता है, हो सकता है इक्कीस से हो तो हो सकता है फरवरी में चला जाए, या फिर हो सकता है पहले भी हो जाए, थोड़ा सा प्रैक्टिकल डेट भी है, आगे चुनाव है, इसके चलते तो यहाँ पे काफ़ी सारी दिक्कतें आ रही है और कोविड केसेस बढ़ रहे हैं। तो इसके चलते आप एक और बात, बात पे विशेष ध्यान रखिएगा, कोविड केसेस कई जगह बढ़ रहे हैं, इसके चलते फिर से आपके जो एग्जाम होने हैं उसके ऑनलाइन होने के आसार थोड़े से बढ़ रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ऑनलाइन एग्जाम ही होंगे, इसके आसार थोड़े से बढ़ रहे हैं, तो आप सतर्क रहिएगा, अपनी स्टडी को सही से करते रहिएगा और जो भी अपडेट चाहिए, जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए, जो भी कुछ आपको पूछना हो तो आप हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर फुल वीडियो आपको देखना हो, इसका जो वीडियो आपने देखा अभी योगी जी का, तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर चले जाएंगे, वहाँ से पहले से ही ऑलरेडी अपलोडेड है वहाँ पर वीडियो, वहाँ से जा करके देख लेंगे। इसके बावजूद अगर कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।